भोजपुर जिलाधिकारी तनय सुल्तानिया ने अपने कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बाढ़ की समस्या को लेकर जिला प्रशासन की तैयारी और व्यवस्था की जानकारी दी। भोजपुर में गंगा और सोन के पानी बढ़ने से भोजपुर के बड़हरा, शाहपुर, आरा और कोइलवर प्रखंड प्रभावित हुए हैं और भोजपुर की कई पंचायत बाढ़ की चपेट में हैं। जिला प्रशासन की सभी टीम काम कर रही है। सामाजिक और राजनीतिक दलों के नेता भी अपना सहयोग दे रहे हैं। भोजपुर जिलाधिकारी तनय सुल्तानिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी देते हुए बताया कि भोजपुर ज़िले में अचानक गंगा के जलस्तर बढ़ने से बड़हरा, कोइलवर, शाहपुर और आरा प्रखंड प्रभावित है। जिला प्रशासन द्वारा चलाए जा रहे राहत कार्य के बारे में उन्होंने जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भोजपुर ज़िले में बयालीस सामुदायिक किचन चल रहे हैं। सामुदायिक किचन में तेईस हज़ार से ज़्यादा लोग खाना खा रहे हैं। साथ ही 19,300 पॉलीथीन प्लास्टिक जिला प्रशासन की ओर से वितरित किया गया है। 30 से अधिक मेडिकल टीम काम कर रही है। आपदा प्रबंधन विभाग भी काम कर रहा है। बाढ़ की स्थिति को देखते हुए चार SDRF और NDRF की टीम भी काम कर रही है। गर्भवती महिलाओं के लिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से विशेष सुविधा देने की बात कही जा रही है। जिला प्रशासन बाढ़ की स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह अलर्ट मोड में है और उनके सभी अधिकारी और कर्मी बात पर नज़र बनाए हुए हैं। उक्त बातें जिलाधिकारी के द्वारा बताई गई।
इस पर क्या राहत सामग्री हो या फिर प्रशासन जिला प्रशासन की ओर से क्या है?
जी। भोजपुर जिला में कुल चार प्रखंडों में बड़हरा, शाहपुर, सदर और कोइलवर। कुछ पंचायतों में पूर्ण रूप से और कुछ में आंशिक रूप से बाढ़ की इस बार समस्या आई। मोस्टली क्योंकि गंगा नदी का जो जलस्तर था वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा। उसकी वजह से कुछ पंचायतों में बहुत तेज़ी से जल स्तर में वृद्धि हुई। त्वरित रूप से जिला प्रशासन द्वारा सभी स्थानीय लोग, जनप्रतिनिधि और अन्य लोगों से मिलकर सभी प्र, प्रकार की व्यवस्था कराई गई है। कुल जिला में बयालीस सामुदायिक किचन संचालित किया जा रहा है, जिसमें अभी तक तेईस हज़ार से अधिक लोगों ने खाना भी खाया है, जो भी इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, और उसको हम लगातार बढ़ा भी रहे हैं। कुल उन्नीस हज़ार तीन सौ पॉलीथीन शीट्स भी वितरित किए गए हैं, खासकर उन लोगों के लिए जो बाँध और अन्य क्षेत्रों पे आए हैं। राहत केंद्र भी, आपदा राहत केंद्र भी चलाया जा रहा है। तीस से अधिक हमारी मेडिकल टीम्स हैं जो अलग-अलग जगह कैंप कर रही हैं और जो भी तरह की मेडिकल सुविधाएँ हैं वो प्रोवाइड कर रही हैं। हमारे यहाँ कुल चार SDRF की टीम और NDRF की टीम भी कार्यरत है, जो खासकर रेस्क्यू मिशन में है। और साथ ही साथ जितने भी प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं जिनका डिलीवरी डेट ड्यू है या किसी भी प्रकार की मेडिकल समस्या है, उसका हम लोगों ने सर्वे करा लिया है, वो डेटा भी है, उनका बचाव कार्य और उनको अस्पताल में शिफ्ट करने की कार्रवाई की जा रही है। ब्लीचिंग पाउडर, हेलोजन टैबलेट सभी प्रकार की व्यवस्था कराई जा रही है।
प्रखंड एवं अंचल कार्यालय के सभी पदाधिकारी लगातार निरीक्षण कर रहे हैं, बात कर रहे हैं लोगों से और जो भी प्रकार की राहत सहायता है वो प्रदान कर रहे हैं। कुल 200 लगभग नाव संचालित है, जिन भी क्षेत्रों में आवश्यकता है लोगों को नाव से, क्योंकि पानी इतना वृद्धि हो गया है कि रोड और उससे सफ़र करना पॉसिबल नहीं है, तो नाव का भी परिचालन कराया जा रहा है। और जिस भी प्रकार की जो भी सुविधाएँ हैं जिला प्रशासन उसमें त्वरित रूप से प्रदान कर रहा है। साथ ही साथ जो हम लोगों का पशु चारा है वो भी लगातार प्रदान किया जा रहा है।